इंदौर लोकायुक्त पुलिस ने आज इंदौर नगर निगम के बेलतार के घर और अन्य पांच जगहों पर छापे मार कारिवाही की जिसमें भारी संपत्ती का खुलासा हुआ स्पी दिलप सोनी द्वारा लोकायुक्त पुलिस की पांच टीमें सुमवार सुभा अशोका कॉलोनी में असलम खान के घर और परिवार के ही अन्य पांच घरों पर पहुँची और छापा मारा जिसमें 12 लाक रुपे नगद, लाकों की जूलरी और गाडियां मिली असलम खान के खिलाफ लगातार शिकायत मिलने के बाद यहां कारवाही की गई जो अभी भी जारी है इसमें गौर करने वाली बात ये है कि असलम पिछले 20 सालों से इस नौकरी पर पदस्थ है और उसका मासिक वेतन 18,000 रुपे है कायत मिली थी कि रिमूबल गेंग में नगर निकाम इंदवर में पदस्थ असलम खान पिता अबजल खान जो है इनके पास आएसे अधिक संपत्ती ग्यात हुई थी उसी पर आज लोका एक दिन दौर की कारवाई हुई है पुलिस अधिक्षक महोदे के नेतरत में जिसमें जो है इनके पास काफी संपत्ती पाई गई है जिसमें इनकी जो देली उपियोग में जो है तीन 4-wheeler गाड़ियां तीन टूवीलर गाड़ियां जिसमें बुलेट सामिल है इसके अलाबा इनके पास फ्लैट जो बंगला जो इसमें रह रहे हैं आलीशान बंगला इसके अलाबा यहां 112 बटे जो है वो एक और बंगला कुछ दो दुकानों के कागजाद मिले हैं इसके अलाबा और जो है कुछ प्लाट होने की जानकारी मिली है जिन पर अभी हम लोग सर्च जारी है इसकी डिटेल जानकारी जो है आपको अभी साम तक किलियर हो पाएगी